नमस्कार अत्यरे राजद्रोह ना मुद्दाओं पर देश मा खुब चर्चाओं थाई रही छे राजद्रोह औने राष्ट्रद्रोह सु बेई एक वस्तु छे क्या लग-लग सु सरकार नो विरोध करवो ए राष्ट्रद्रोह छे अने जो ए राश्ट्र दो छे तो एनांगे कोई जोगवाई खरी राजद्रो ना संबंध मां IPC ना कलम 124 ए मां जोगवाई थे ली छे के राजद्रो करनार व्यक्ती त्रण वर्स्त नी केद नी सजा थी लई जन्मटीप नी सजा सुधी नो सजा मेडवी सके छे राजद्रो सुँचे तो के जे काईदादवारा स्थापीत सरकार छे ए सरकार नो तीरसकार करवो एनो अनादर करवो ए राजद्रो छे आपने कलम 124 ए IPC नित भार्षा ने ध्याने लिए तो तो अहिया एज वस्तु रजु करी छे के जोए कोई व्यक्ती बोले ला के लखे ला सब्दो वड़े चिन हो वड़े अथवा जोई सकाई तीवी निसानी हो वड़े के अन्यरी ते भारत मा काईदा थी स्थपायली सरकार प्रत्य धिकार अथवा तीरसकार के अनादर पेदा करे के तेम करवानी कोशिश करे अथवा तेने सामे बेदिली फेलावे के तेम करवानी कोशिश करे तेने साथे दंड करी सकाई तेवी जन्मटीप नी सचा अथवा साथे दंड करी सकाई तेवी त्रण वर्स सुधी नी केद नी अथवा दंड नी सिक्षा करवा माउसे भाईवे नो इंडियन पीनल कोड नी कलम 124A आ राजद्रोह नी व्याख्या पन करे छे राजद्रोह करना और व्यक्ति ने सजासू आप भी एपन सपस्ट करे छे अब आपत उपर राजद्रोह ना संबंध माँ आपने बेप्रस्ण उभा करी सके के राजद्रोह कोने के वाई तो के काईदा थी स्थपायली सरकार प्रत के धिक्कार अथवा तिरसकार के अनाधर पेदा करे ए राजद्रोह छे जो आवो कोई धिक्कार के ती रसकार पे ना करवानों प्रहत न करे तो ए व्यक्ती ने दंड सही तथवा दंड वगर त्रण वर्ष नी केद थी लई जन्मटिप नी केद नी सजा मड़ी सके छे भाई बेनो अईया थीज आपने ए वस्तू समझी सके कि अत्यारे चर्चा माहिटला माटे छे कि गयावर से एक अरजदारे सुप्रीम कोट समक्स अरजी करी के राजद्रहों नो आ काईदो आ कलम आ व्यवस्था जोगवाई समाप्त करी देवी जोगे अने सुप्रीम कोट ने मुद्दा उपर चर्चा विचारना अने सुनावनी नी प्रक्रिया सरू करी केंद्र सरकारे पोतानो जवाब आपियो केंद्र सरकारे पहला एवो अभीगम रजु करियो के आ जोगवाई आ काईदो यथावत बनावी राखो जोई पहले सुप्रीम कोट ना ज्याया धिसो ना अभीगम ने जोई इमने पन एक हकारात्मक द्रश्टिबिंदु दरसावियो केंद्र सरकारे के आनी अंतरगत्पन का एक परिवर्तन करवा माटे अमों विचारी रिया छी है अमें पंदर सो थी वधू काईदा और रद करिया छे तो आजे आज़ादी ना अमरूत महोत्सों ना वर्ष मां अमें राजद्रों ना काईदा ने पन अंतरगत्पन परिवर्तन करवा आंगे विचारना करी शो यह एक आश्वासन सुप्रीम कोट मां रजू करियो अने एना कारने ज आम उद्धो तेरे चर्चा माँ छे भाइबेनो आम उद्धो आ राजद्रों सब्द भारती यह काईदा की यह व्यवस्था मा क्यार थी आवियो अपने एने हिस्टोरिकल बेक्ग्राउंड कही सकिये राजद्रों के इसनो आ काईदो अधारसो सित्तेर मां एक ज्यायादिस स्टिफन नामना महोदई थेया एम नी जे द्रस्टी हती एने आईपीसी मां एक सुधारों करावियो अने एक 124 एनी जोगवाई सामिल करे आजादी पछी आपनी बंधारन सभानी चर्चाओं मां पण एम मुद्दो सामियावियो कि अभिव्यक्ती नी स्वतंत्रता आपने आपी रहिया चे ये वानी नी स्वतंत्रता आपी रहिया चे ये तो ए वातावरण मा सु राजद्रोह नी जोगवाई काईदा की व्यवस्था नो भाग होवी जो ये एक वाद ध्याज मा राग चो बंधारण नी अंतरगत जे आदर सो जे जोगवाईयो औने जे सिद्धान तो स्थापित थाया चे ए आदर सो जोगवाईयो ने सिद्धान तो त्रणे उबाबतो राजद्रोह ने एटले के सरकार नो अनादर थाय सरकार नी टीका थाय एवी अभीव्यक्ती ने स्वतंत्रता नो हिस्सो गणे चे औने बंधारण सभा स्वयम ए द्रस्टी मिंदू उपर लगभग सर्व सम्मध थाती कि अभीव्यक्ती नी स्वतंत्रता ने रक्षण मड़े औने ए रक्षण हेठलाज सरकार नो विरोध करवो सांति पुर्णरी ते काईदानी मर्यादा मा रहीने सरकार नो विरोध करवो ए तो तमाम को मुडबू थाक होवो जोई अने ए द्रश्टी बिंदू स्विकारियो होवा छत्ता अपनी IPC नी कलम ब्रिटिस युगिन मानसिकता ब्रिटिस युगिन द्रश्टी बिंदू ने दर्सावी रही छे अने ए कलम पड यथावत बनीज रही आज दी सुधी एक कलम नो अस्तित्व रही छे वारम वार एनो उप्योग सरकार द्वारा करवा मावियो छे अने आ जोगवाई हटावी जी देवी जोई ये ए आदर्सों ने सिद्धान्तों नी द्रश्टीती साची बात होवानी साथो साथ एवु पड़नले कोखेत पुरुवार थाईू छे के आ जोगवाई यो द्वारा सोरी आ सेडिसन एटले के राजद्रों नी जोगवाई नो राजनितिक दूरूपयोग ठतो आवियो छे ओगनिसो सित्यर्ना दसक मा जारे सरकारे एक एवो अभीगम अपनावियो जे लोक तंत्र अन्य मानो भक्रनों तद्दन विरोधी अभीगम हतो अन्य ए अभीगम हेठळत देश मा पहली वकत आंत्रिक अशांती ना कारण सर राष्ट्री कटोकटी लागू था एली ए समय दर्म्यान आ राजद्रहना काईदानो उप्योग राजनितिक सत्रू राजनितिक रितेज्ये विरोध मा छे एने दबाववा माटे एने एनी उपरतियाचार गुझारवा माटे थायो अने ए बाद नो पूरावो आजना समय माँ पन एन्सी अर्बी ना आकडाओ थी मड़ेचे एन्सी अर्बी ना आकडाओ थी एवु साबित थाईचे के जेटला राजद्रहना केसो थाईचे एना दस टका थी ओछा केस मा सजा थाईचे हुँ 10 टका सब्दब आपनी रही हो छू वह हकिकत जो ये तो कोई वरसे त्रोन टका कोई वरसे चार टका एटला बदा ओछा केश मा खरेखर सजात हती हो छे अने एटले वु केवाई छे कि एक राजनीतिक सस्त्र एक राजनीतिक हतियारना रूप मा राजद्रोहनों काई द करी भारत मा पेलोएवो केस 1971 मा नोंधायो हो तो जे मा तारासे गोपी चंद ने ए आधारे राजद्रोहना गुना मा धरपकड कराई के तेमने भारत नी एकताने अखन डित्ताने ख्षती पहुँचे ए प्रमाने पोतानी अभिव्यक्तिनी स्वतंत्रतानों उप्योग करे त्रोंचार कारणों एकदम इजिली आपने समझ मावी जाए कि फर्स्ट के बंधारन में रजु थे लिए अभिर्यक्तिनी स्वतंत्रतानी विरोधी चे आजोगवाई माटे आने हटावी देवी जोई है अपने आगलनी पर चर्चा कर सूं क्या कही रीते विरोधी छे अन दुरूप्योग ठतो आवियो छे आजाद भारत नो इतिहास राजद्रोह नी जोगवाई ना दुरूप्योग नो इतिहास पन छे अने ए दरस्टी थी मारा भाईबे नो आनो विरोध थोवो एक स्वाभाविक घटना कही सकाई अने ए हकिकतमा आवो विरोध लोगतांत्र जागुरुती ने पन दर्सावे शे उनने मारा भाईबेनो राजद्रोह ने राष्ट्रद्रोह नू आवरण उढ़ाडी सरकारना टिका कारों ने देशना दुस्मन जहर करवानी प्रवृत्ती वधी रही शे राजद्रोह अने राष्ट्रद्रोह मां सु कोई तफावत छे अने जो ए तफावत छे तो ए सुप्रीम कोट जिवी बंधार निया अने तटस्थ संस्था द्वारा एनी कोई व्याख्या रजू थाई छे तो एवी कोई सपस्थ व्याख्या अजिसुदी आपने प्राप्त थती नथी एला आपने एवो प्रस्थन उपधो करी सके के सु सुप्रीम कोट मां जे अरजी करना रहा छे एतो समाप्त करवानी जवात करे छे केंद्र सरकार एक काईदा मां परिवर्तन करवानी वात मों स्विकार करी चुकी छे सुप्रीम कोट समाख्या एसी वाई सुप्रीम कोट ना जे पाचला चुका दाओ छे राज द्रह ने नहीं सकिए कि राजद्रहों ना काईदा ने सुधार आ वधारा साथे बनावी राखवा जोईए कि सम्पुर्ण पढ़ने समापत करीदे हो जोईए आ निर नहीं लेता समये आ वो विचार बनावता समये फरी एक वखत बंधाराण ना भाग त्रण मा रजुत हैला मुलभूत हकोनी जोगवायज आपनों मुलभूत आधार बनसे कि आपने आ राजद्रहों ना काईदा ने राखवा जोईए कि नो राखवा जोईए भाईवेनों अनुच्छे ओगणीस एक ए मा अपनने बद्धाने लेके देशना तमाम नागरिकोंने वाणी अने अभिव्यक्तिनी स्वतंत्रतानों हक प्राप्त थे हो जे अने आ हक पोता नामा ओसीमित न थी आ हक उपर वाणी अने अभिव्यक्तिनी स्वतंत्रताना हक उपर बन्धारन द्वाराज अनुच्छे ओगणीस बे मा व्याजबी नियंत्रनों मुकुवानी सत्ता राज्यने प्रदान कराई शे अनुच्छे दोगणीस बे जे कहे छे के वाणीयन अभिव्यक्तिनी स्वतंत्रता उपर व्याजबी नियंत्रनों मुकी सका से आ जोगवाई मुझब वाणीयन अभिव्यक्तिनी स्वतंत्रता ना हक ना उप्योग उपर भारतनु सार्वभावमत्वान अखंडितता राज्यनी सलामती विदेसी राज्य साथे मैत्रिपूर्ण संबंधों जाहर व्यवस्था नीतीमत्ता शिष्टता ना हीत्मा मरा भाहे वे नौ जो आ यहां क्या है राज़द्रों सब्दन न उल्लेख नती तो एनो अर्थ ये थाए के अधालपना तिरस्कार माटे तो तमें ये वो काईद्यों घड़ी सको जो के जे अभिव्यत्तिनी स्वतंत्रता उपर नियंध्रं मुके परन्तु कारोबारी तंत्र न विरोधना माध्यम थी क्या के वो संदेश लही लेवा मावे क्या तीरस्कार छे अने इनी पर राजद्रहनों केस चलावी सकाई एवो अनुच्य दोगनिस बे थी तो देखा तू न थी अनुच्य दोगनिस बे माजेस पस्ट सब्दो जे मापदंडों रजु थया चे अभिव्यक्तिनी स्वतंत्रता ने सीमित करवाना ये मापदंडों नी द्रस्टी थी मारा भाईवे नो मने कुल नव एवा मापदंड लागिया कि आ नौ मापदंडों ना आधार अभिव्यक्तिनी स्वतंत्रता ने सीमित करी सकाई चे सरकार नी टीका ना आधार सीमित करी सकाती न थी अनला माननी ये सुप्रिम कोर्ट एज अभिगं ना आधार एप्रस्टम पुछी रही चे केंद्रे सरकार ने के सु आ काईदा उपर जया सुती निर्णाई ना आवे त्या सुती आ काईदा ने अपने स्थगित करी देवो जोई है केंदे सरकार आ संबंध मा पोतानों मत बंधारणी ये सिद्धान तोने ध्याने राखी ने रजु करशे परंत तुमारा भाईबे नो आ संदर्म मा आपने जैरे अपने UPSC, GPSC जेवी परिक्साओनी तियारी करी रिया चीए मुख्य परिक्सामा आपने निबंध है ठड़ के अन्य कोई प्रस्थन है ठड़ आ मुद्धो पुछाई सके के आपनी द्रस्टी थी राजद्रो ना आकाईदानी जोगवाई, आना आवी कळग जोगवाई बनावी राखवी जोई त्यरे आपने आपनों मत रजु करवा ना ओँ छे द्रस्थी बिंदू थी मारा भाईबे नो आपने उगई सके के राजद्रो नी जोगवाईन ने राश्ट्र द्रोह नी जोगवाई ने राश्ट्र द्रोह थी अलग पाडवी पड़ से राश्ट्र द्रोह थी अलग करवी पड़ से और राश्ट्र द्रोह सुँ छे इनी सुस्पस्त व्याख्या करवानी जरूरियात रे से राश्ट्रोह सरकार नो तीरसकार कि सरकर्ण आनादर्ण नी वाद करे छे राष्ट्र द्रोह राष्ट्र साथे विश्वास घात नी वाद करे छे राष्ट्र साथे नो विश्वास घात अखंड भारत नी एक तान अखंड इतता नी विरुद्ध कोई पनकारिय राष्ट्र द्रोह मानी सकाए देश माई उपर चर्चा थवी जोईए के आपणा अनुच्य दोगनिस बे माँ जे सिद्धान्तो रजुत याचे मापदंडो रजुत याचे खास करीने भारत नुशार्व भावमत्व नखंडित्ता राज्यनी सलामती विदेशी राज्य साथे मैत्रि पूर्ण संबंधो आ त्रणेवन संदर्भमा कोई निर्णायक प्रकार्नी अभीव्यक्ती होई के जेना थी आ त्रणेवन उपर खत्रो उभो थाए तो निश्चित पणे एना माटे आपड़े राष्ट्रद्रोह सब्द न उप्योग करवानू विचारी शकी है आ कोई एवो मुद्दो न थी कि जेना उपर हूँ पोते कोई निर्णे आपी सकूँ हूँ प्रस्ताव रजु करी शकूँ हूँ मारा विचारो आ अभिव्यक्तीनी स्वतंतरताना वातावरनमा विनम्रता पुरूवक रजु करी शकूँ अन्य एज हूँ करी रहियो छूँ के अभिव्यक्तिनी स्वतंत्रतानी अंतर्गत जे व्याजबी नियंत्रणों हेठल आ त्रण मापदंड रजु कराया छे ये त्रण मापदंड ना आधर अपने मानी सकिए के राज द्रो अथवा राष्ट्र द्रो जेवी जोगवाई काईदा की ये जोगवाई बनावी रखवी जोई अन्य था सरकार्नों विरोध अथवा जाहर व्यवस्था निती मत्ता जेवा सब्द ना जे वर्तमान काईदा ह हो छे वर्तमान काईदा की ये जोगवाई यो छे आब अधा उपर नियंत्रण अन्यम आध्यमों ती सरस्रीते करेच छे अन्यम आध्यमों नो तातपर ये छे के अन्य आपना जे काईदा हो आईपीसी ने अधर जेपन प्रोविजन्स चे कलम हो छे ये तमाम दी अंतरगत आप अध्याद मुद्दाओं ने लईने व्यवस्थित काईदा की ये जोगवाई यो थाई छे अन्य वाणियों ने अभिव्यक्तिनी स्वत्तंत्रता ने ए आधारे आपने सीमित करी सक्या छे अन्य एसी मित्थवू एस समाज ना व्यापक हीतमा राष्टों ना व्यापक हीतमा छे तो सरकारनी टिका करवी एज जो राजद्रो होई तो एवा राजद्रों ने बंधारन क्या इस विक्रुतियाप तो न थी हुँ फरे थी राजद्रों ने परिभाशा करूं के सरकारनी टिका करवी अथवा सरकारनो बंधारनी या काईदा की या मरियादा मा रहीन विरोध करवो एज जो राजद्रों होई तो एवा राजद्रों ना काईदा ने हटावी देवानो समय पाकी गई हो छे यहां सोधी सवाल राष्ट्रद्रहनों छे एनना माटे अनुच्छ द 124 कलम 124 एमा थेली जोगवाई राष्ट्रद्रहन माटे तो यह थावत राखवी जोई हुमानुचु आपने एक सुस्पस्ट द्रश्टी आ संपुर्ण जे व्याक्या करवानी कोशिश करी विश्टलेशन करवानी कोशिश करी अना ति आपने प्राप्त थाई हसे चोकस पने आ वीडियो आपने उप्योगी थसे आ वीडियो ने लाइक कर सो अन्य यथा सक्के अधिक खेलावानी कोशिस कर सो धन्यवाद जैहिंद